Hello students, how are you? Hopefully आपकी नीट की तैयारी बढ़िया चल रही है बच्चों। This is Pratap Verma, your physics educator. इस वीडियो में हम लोग न्यूक्लियाई बच्चों जो चैप्टर है उसके क्वेश्चंस कर रहे होंगे। Uh, जैसा कि आप जानते हैं कि डॉक्टर आनंद मनी चैनल के ऊपर वन शॉट लेक्चर्स में आपका पूरा का पूरा नीट का सिलेबस कवर किया जा रहा है। जो ज़्यादा वेटेज के टॉपिक्स हैं, जो रिलेटिवली आसान टॉपिक हैं, जहाँ पे स्कोर करना ईजी है, राइट, you will see कि वो चैप्टर्स पहले कवर किए जा रहे हैं। और साथ के साथ इस चैनल पे, Unacademy Delhi चैनल पे आप देखते हो कि आपके लिए टॉप थर्टी क्वेश्चंस फिजिक्स में, केमिस्ट्री में आपको करने के लिए मिल रहे हैं, ऐसे ही बायोलॉजी में भी आपको क्वेश्चंस करने के लिए मिल रहे हैं। तो ये सीरीज आप फॉलो करिए, ये क्वेश्चंस जो हैं उनको साथ के साथ बनाते रहिए, तो नीट की प्रिपरेशन में आपको सिग्निफिकेंट बूस्ट मिलेगा। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू करते हैं। इस चैप्टर को दो पार्ट्स में कवर किया जाएगा, है ना। आपका जो लेक्चर रहेगा बच्चों, वन शॉट लेक्चर, वो भी दो पार्ट में रहेगा और क्वेश्चंस को भी दो पार्ट में हमने यहाँ पे डाल दिया है। पहले पार्ट में आप देखेंगे कि न्यूक्लियस के बारे में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है या इंफॉर्मेशन है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हो गए, मास डिफेक्ट, बाइंडिंग एनर्जी, ये सारी की सारी चीज़ें इस पार्ट में कवर कर लेंगे। और radioactivity से जो रिलेटेड क्वेश्चंस है वो सेकंड पार्ट में कवर कर लेंगे। Before before I move forward, एक जेंटल रिमाइंडर है आप लोगों के लिए, अगर आप बोर्ड में अपीयर कर रहे हैं या इफ you know somebody जो कि you know benefit कर सकता है इस कोर्स से, आप उसको रेफर कर सकते हैं। We have this board booster series जो कि टेंथ ऑफ जनवरी को स्टार्ट हो रही है हमारी। बहुत नॉमिनल सी, बस नाम के लिए बच्चों एक फ़ी यहाँ पे इन्वॉल्व है। और इस सीरीज के अंदर आपका क्या हो रहा है, बोर्ड एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए 45 डेज का कोर्स हो रहा है, ठीक है। तो ऑफलाइन सेंटर पे, जनकपुरी सेंटर पे, नोएडा सेंटर पे, यहाँ पे आपको इससे रिलेटेड जो क्लासेस हैं वो मिलेंगी, आपके मॉक टेस्ट इसमें इन्वॉल्व रहेंगे, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज रहेंगे, राइट, एंड टीचर्स के साथ में आपका पर्सनल इंटरेक्शन रहेगा। तो बोर्ड एग्जाम्स के लिए अगर आप टारगेट कर रहे हैं इस बीच में, अभी इस बार अपीयर होने वाले हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है। एडिशनल किसी भी क्वेरी के लिए आप ये कॉन्टैक्ट नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे नीट में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये, राइट। सो इस लेक्चर के अंदर, इस वीडियो के अंदर जो क्वेश्चंस हैं, कुछ पीवाईक्यूज हैं, कुछ अलग सोर्सेज से उठाए हुए क्वेश्चंस हैं। द आइडिया इज कि इस चैप्टर से टिपिकल जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारी वैरायटी आपको करने के लिए मिल जाए, ठीक है। So in this question it says कि रेडियो एक्टिव न्यूक्लियस है और वो एक स्पॉन्टेनियस डिके उसमें हो रहा है, और इस स्पॉन्टेनियस डिके में Z का value, Z is nothing but the atomic number, X is the element name, A यहाँ पे क्या हो जाएगा, एटॉमिक mass नंबर हो जाएगा। The possible decay particles in the sequence are. तो कुछ कुछ इंफॉर्मेशन दी हुई है, डिके पार्टिकल कौन कौन से हो सकते हैं या डिके के प्रोसेस में कौन कौन से पार्टिकल्स इस स्पॉन्टेनियस एमिशन में बाहर निकल सकते हैं, उसके हिसाब से हमको ऑप्शन पकड़ना है। तो सबसे पहला जो स्टेप है डिके का उसमें देखिए कि एटॉमिक जो नंबर है इसका Z, बच्चों जो एटॉमिक नंबर Z है वो कम होकर के क्या हो जा रहा है, Z minus one. इसका मतलब क्या हुआ, at the same time there is no information about the atomic mass number. तो यहाँ पे वी हैव टू अंडरस्टैंड कि एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है, एटॉमिक नंबर घट रहा है, एटॉमिक नंबर घट रहा है तो पॉजिटिव चार्ज वाली चीज बाहर निकलनी चाहिए, है ना। तो एसेंशियली न्यूक्लियस से क्या निकल सकता है, प्रोटॉन निकल सकता है, ठीक है, या बीटा प्लस पार्टिकल निकल सकता है। तो आप देखेंगे बीटा प्लस पार्टिकल निकल सकता है और प्रोटॉन निकल सकता है। टिपिकली आप जानते हैं डीके में alpha decay, beta minus decay, beta plus decay, ये डीके इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो चॉइस हमारे लिए ऑब्वियसली कौन सी हो जाएगी, बीटा प्लस डीके हो जाएगा, ठीक है ना, बिकॉज पॉजिटिव चार्ज बाहर निकलेगा तभी एटॉमिक mass, एटॉमिक नंबर कम होगा। उसके बाद देख रहे हैं एटॉमिक नंबर को टू से फर्दर कम कर दिया, वो कब हो सकता है, जब अल्फा पार्टिकल निकले, टू एच ई फोर, है ना। उसके बाद क्या किया, एटॉमिक नंबर को बच्चों बढ़ा दिया एक से। एटॉमिक नंबर कब बढ़ेगा, जब बीटा माइनस डीके होगा। बीटा माइनस डीके में क्या होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन स्प्लिट हो जाता है, किसमें, प्रोटॉन में और बीटा पार्टिकल में, नेगेटिव बीटा पार्टिकल में, ठीक है ना। तो एसेंशियली न्यूट्रॉन से जब प्रोटॉन का कन्वर्जन हुआ तो एटॉमिक नंबर उससे उस प्रोसेस में बढ़ जाता है। तो ये सीक्वेंस में देखो ये पार्टिकल्स बाहर निकलने चाहिए, beta plus alpha and beta minus. So थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पे आपको दी। ये क्वेश्चन रिलेटिवली काफी इजी क्वेश्चन है, straight directly from the theory, बहुत आसानी से आपको ये क्वेश्चन करने को मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What happens to the mass number and atomic number of an element when it emits gamma radiations? बच्चों गामा रेडिएशंस जनरली आप देखोगे कि आ, बाकी और जो एमिशंस हैं अल्फा डीके बीटा डीके उनके साथ में एसोसिएटेड रहता है, बट गामा रेज पर से निकलने से आ, जो न्यूक्लियस है उसका एटॉमिक नंबर या एटॉमिक mass नंबर चेंज नहीं होता है, है ना। Gamma radiations are nothing but electromagnetic radiations, है ना। तो इनके रेडिएशन के बाहर निकलने से कुछ mass नंबर पे फर्क नहीं पड़ता, एटॉमिक नंबर पे कोई फर्क नहीं पड़ता। सो हम देखेंगे कि mass number and atomic number both of them actually remain unchanged. ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Alpha particle consist of, simply पूछ रहा है कि अल्फा पार्टिकल होता क्या है। अल्फा पार्टिकल बच्चों क्या होता है, हीलियम न्यूक्लियस होता है। तो इसके अंदर क्या होगा, दो न्यूट्रॉन होंगे, दो प्रोटॉन होंगे और इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाला जा चुका है, न्यूक्लियस की बात हो रही है ना। तो this is nothing but helium nucleus which consists of two protons and two neutrons only, nothing else, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the radius of this particular nucleus 13, जिसका कि एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक mass नंबर 27 है, अगर इसके लिए रेडियस कितना है r A L, ये इसका रेडियस है। Then what is the radius of the other nuclei. बच्चों यहाँ पे एटॉमिक मास नंबर के साथ में जो न्यूक्लियस की रेडियस है उसका जो रिलेशनशिप है उसका डायरेक्टली यूज हो रहा है। कैसे, देखिए एल्यूमिनियम के लिए अगर मैं रेडियस लिख रहा हूं तो that is equal to R naught A की power one by three cube root of atomic mass number. यहाँ पे एटॉमिक मास नंबर बच्चों कितना है, 27 है, तो ये कितना हो जाएगा are not into twenty seven का क्यूब रूट, इसका क्यूब रूट लोगे तो 3 हो जाएगा, यानी कि are not into कितना 3, ये हो गया। ऐसे ही दूसरे न्यूक्लियस के लिए टीई के लिए जब आप रेडियस लिख रहे होगे, है ना, तो इसके लिए लिखोगे are not one twenty five की पावर वन बाई थ्री। ये सॉल्व करते हो तो बच्चों कितना हो जाता है आर नॉट इंटू फाइव। तो आप सिंपली क्या करो, सेकंड को डिवाइड कर दो आर टी को किससे, आर ए एल से, तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी फाइव डिवाइडेड बाई थ्री, ये आपको रेशियो मिल जाएगा। इसका मतलब बच्चों ये जो नया न्यूक्लियस है इसकी radius five by three times of radius of aluminium हो जाएगी, फाइव बाई थ्री टाइम्स, है ना, ये आपकी रेडियस हो जाएगी, ठीक है। So we know the relationship between the radius and the atomic mass number for the nucleus, वो रिलेशनशिप हम लोग यूज करते हैं और सीधा सीधा यहाँ से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। आसान सवाल है, आसानी से बनाया जा सकता है। ये क्वेश्चन बच्चों देखिए, a radioactive nucleus of mass M emits a photon of frequency nu and the nucleus recoils. तो ये बच्चों उस टाइप का सवाल है मैकेनिक्स में जो हम करते थे, ठीक है ना। ये उस टाइप का कवा-, सवाल है कि अगर किसी लेट्स से, अ, गन से आप बुलेट फायर कर रहे हो तो बुलेट फायर होने की वजह से क्या होता है, there is a recoil velocity with which the gun goes in the backward direction, है ना। तो बिल्कुल ऐसी ही कहानी है। ये न्यूक्लियस मान लिया रेस्ट पे रखा हुआ है, इससे फोटोन यहाँ पे इजेक्ट हो गया, फोटोन की फ्रीक्वेंसी न्यू है तो एच न्यू उसकी एनर्जी हो जाएगी और उसको सी से डिवाइड कर देंगे बच्चों ई बाई सी, तो वो उसका क्या हो जाएगा, मोमेंटम हो जाएगा। हम बोलेंगे कि न्यूक्लियस पहले रेस्ट पे था, कोई और एक्सटर्नल इफेक्ट इस पे लग नहीं रहा है। बोलेंगे कि यार मोमेंटम कंजर्वेशन होगा और मोमेंटम कंजर्वेशन की वजह से बोलेंगे कि न्यूक्लियस जो बचा रहा उसका मोमेंटम अपोजिट डायरेक्शन में बच्चों कितना हो जाना चाहिए, सेम हो जाना चाहिए H nu by C, opposite direction में। मोमेंटम कंजर्वेशन डायरेक्टली हमने यहाँ पे लगा दिया। अब क्योंकि एक मटेरियल पार्टिकल है तो मोमेंटम और एनर्जी के बीच में, काइनेटिक एनर्जी के बीच में रिलेशनशिप होगा P square upon two M. P की value H nu by C, इसको कर दो square divided by two M, this becomes H square nu square upon two M C square, this is what you get, ठीक है ना। तो ये कौन सा अपना ऑप्शन बन जा रहा है, ये वाला ऑप्शन बन जा रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फोटोन निकलने से फोटॉन निकलने से न्यूक्लियस अपोजिट डायरेक्शन में सेम मोमेंटम से जाता है to conserve the overall momentum of the system. इससे हमें इस बचे हुए न्यूक्लियस की, अ, जो मोमेंटम है वो पता चल जाती है, मोमेंटम पता चल जाती है, तो उससे हम उसकी रिकॉइल की एनर्जी कैलकुलेट कर पाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखते हैं। A nucleus is given, one alpha particle and two beta particles are coming out of it, they are emitted by this, the resulting nucleus is. बच्चों जब आप अल्फा पार्टिकल निकालोगे, इजेक्ट कराओगे तो z की वैल्यू z माइनस टू हो जाएगी, है ना। Z की जगह यहाँ पे क्या दिया हुआ है, n दिया हुआ है, तो n की वैल्यू क्या हो जाएगी, n माइनस टू, और m की वैल्यू क्या हो जाएगी, m माइनस फोर, है ना, क्योंकि helium nucleus two H E four आपने यहाँ पे निकाल लिया न्यूक्लियस से। ठीक है, ये क्लियर हो गया। उसके बाद बीटा माइनस पार्टिकल यानी कि नेगेटिव बीटा पार्टिकल बाहर निकल रहा है। प्लीज अंडरस्टैंड कि न्यूट्रॉन से proton plus minus one beta zero, ये दोनों पार्टिकल्स बन-, बनते हैं, ठीक है ना। और साथ में क्या होगा, एंटी न्यूट्रॉन निकलेगा। तो इतनी डिटेल नहीं भी पता है तो आपको इतना तो पता होना ही चाहिए कि यार न्यूट्रॉन के प्रोटॉन और काइंड ऑफ इलेक्ट्रॉन में टूटने से, है ना, ये बीटा माइनस एमिशन होता है। ये न्यूट्रॉन कहाँ पे, न्यूक्लियस के अंदर है। तो जब बीटा, नेगेटिव बीटा पार्टिकल बच्चों जब भी एमिट हो रहा होगा तो mass नंबर तो सेम रहेगा क्योंकि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों एक बार काउंट होता है, लेकिन जो एटॉमिक नंबर है उसकी वैल्यू वन से बढ़ जाएगी। तो ये वैल्यू n माइनस टू से बढ़ करके कितनी हो जाएगी, n माइनस वन। अब पार्टिकल एक नहीं दो निकल रहे हैं तो n माइनस वन से वापस हो जाएगी फिर से n, है ना। तो एटॉमिक नंबर कितना रहेगा, n रहेगा बच्चों, एटॉमिक नंबर n रहेगा और एटॉमिक mass नंबर कितना हो जाएगा, m माइनस फोर रहेगा, इसलिए करेक्ट आंसर हमारा b हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of beta particles emitted, the number of beta particles emitted by a radioactive substance is twice the number of alpha particles emitted by it, the resulting daughter nucleus will be. जो प्रीवियस क्वेश्चन है उसके जैसा ही ये क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करेंगे। देखिए अगर n number of alpha particles निकलते हैं, n number of alpha particles निकलते हैं, तो इससे एटॉमिक mass नंबर पे क्या फर्क पड़ेगा और एटॉमिक नंबर पे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। अगर ये Z X A मेरे पास में कोई न्यूक्लियर है, न्यूक्लियस है और उससे n अल्फा, अल्फा पार्टिकल्स बाहर निकल गए, तो Z की वैल्यू में कितना कमी आ जाएगा, टू एन कमी आ जाएगा, है ना। और इसको नाम दे देते हैं डॉटर न्यूक्लियस को, लेट्स से Y, A की वैल्यू में कितना कमी आ जाएगा, फोर टाइम्स ऑफ एन कमी आ जाएगा। ये अल्फा पार्टिकल का इफेक्ट हुआ।
अब अगर एन अल्फा पार्टिकल्स निकले थे तो टू एन हमारे माइनस वन बीटा जीरो, ये नेगेटिव बीटा पार्टिकल्स निकलेंगे। और जब beta particles negative beta particles निकलते हैं, है ना, तो उस केस में क्या होता है, z की वैल्यू वन से इंक्रीज होती है। तो मुझे यहाँ पे z की वैल्यू को इंक्रीज करना है, z माइनस टू एन ये वैल्यू हो चुकी थी, मुझे इंक्रीज करना है वन के लिए वन से, है ना, लेकिन यहाँ पे कितने हैं टू एन, तो प्लस टू एन हो जाएगा। इसको नाम वाई डैश दे देते हैं, ए की वैल्यू पे यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अल्टीमेटली आपको क्या मिलता है देखने को, जो लास्ट न्यूक्लियस आपको मिला उसमें Z एटॉमिक नंबर है, A माइनस फोर एन इसका क्या है, एटॉमिक मास नंबर है। तो आपको एक डॉटर न्यूक्लियस मिला जिसका एटॉमिक नंबर सेम है, एटॉमिक मास डिफरेंट है। ऐसे डॉटर न्यूक्लियस को हम क्या बोलेंगे, आइसोटॉप बोलेंगे पेरेंट का, है ना। यहाँ पे आइसोटॉप, आइसोटॉन, आइसोबार, ये सब क्या होता है, इनकी डेफिनेशंस बच्चों काम आ जाती हैं। तो अगर एटॉमिक मास नंबर डिफरेंट है लेकिन एटॉमिक नंबर सेम है तो आइसोटॉप से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the constituents of nucleus are, बहुत ही basic simple to the point theory based question, सबको पता होता है इसका आंसर। न्यू, न्यूक्लियस के अंदर हमें केवल प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बच्चों मिलते हैं। Nucleus, nucleus consist of only protons and neutrons. तो इसमें कुछ और एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, directly from theory, directly from NCERT. Next question, the radius of a nucleus is. Radius of a nucleus के लिए मैंने बच्चों यहाँ पे फॉर्मूला मेंशन किया था, अभी ये क्वेश्चंस डिस्कस करते टाइम फिर से डिस्कस करते हैं। R is equal to R naught A raise to the power one by three. यहाँ पे ए क्या है इसका, atomic mass number, one by three power मतलब क्यूब रूट। तो आप देख रहे हो कि ये जो रेडियस है वो directly proportional to mass number तो नहीं है, उसके लिए तो क्या होना चाहिए था, R directly proportional to A, ऐसा होना चाहिए था, ये तो नहीं है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल भी नहीं है, directly proportional to cube root है of mass number. This is the correct answer. A nuclei having same number of neutrons, neutrons बच्चों सेम है, डिफरेंट नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और atomic mass, atomic number will be called what? बच्चों डेफिनेशन ऑफ आइसोटोन्स, आइसोटोन्स क्या होते हैं, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स सेम होने चाहिए, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स सेम होने चाहिए, एटॉमिक नंबर अलग होगा तो हम बोलेंगे ये आइसोटोन्स हैं। आइसोबार्स कब होते हैं, जब एटॉमिक मास नंबर सेम होता है, ठीक है, और आइसोटॉप्स कब होते हैं, जब एटॉमिक नंबर सेम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ratio of volume of nuclei assume to be spherical in shape with respective mass number 8 and 64। Mass number दिया हुआ है, ठीक है। देखो पहले की जो रेडियस है न्यूक्लियस की, जिसके लिए एटॉमिक mass नंबर यहाँ पे 8 दिया हुआ है बच्चों, उसको मान लेते हैं आर। तो आर की वैल्यू जाएगी आर नॉट इंटू ए मतलब एट, एट की पावर कितना वन बाई थ्री। ये वैल्यू हो जाएगी किसकी, रेडियस की फॉर द फर्स्ट न्यूक्लियस। दूसरे वाले के लिए वैल्यू मान लेते हैं आर डैश, तो आर डैश कितना हो जाएगा आर नॉट इंटू सिक्सटी फोर की पावर वन बाई थ्री। लेकिन ये रेडियस का रेशियो नहीं पूछ रहा है, ये वॉल्यूम का रेशियो पूछ रहा है। तो वॉल्यूम के लिए क्या करना पड़ेगा, four by three pi r cube, है ना। तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा four by three pi r naught cube into eight by eight की पावर वन बाई थ्री का फिर से क्यूब करोगे तो एट हो जाएगा यहाँ पे। ऐसे ही ये वॉल्यूम हो जाएगा four by three pi r naught cube into कितना बच्चों सिक्सटी फोर। तो अगर इनका रेशो आप लेते हो वी बाई वी डैश, तो सिंपली एट डिवाइडेड बाई सिक्सटी फोर या वन डिवाइडेड बाई एट या जीरो पॉइंट वन टू फाइव होगा। That's why the correct answer here is C. Direct formula based question, radius का फॉर्मूला आपको पता है, स्फीयर का वॉल्यूम रेडियस से निकाल सकते हो और उससे सीधा सीधा रेशो मिल जाएगा। फिर से आइसोटोप्स, आइसोबार्स, आइसोटोन्स की डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन। बच्चों ये चैप्टर थोड़ा थ्योरेटिकल है, तो इसमें theory based questions, concept based questions directly आपसे पूछे जाते हैं, एग्जाम पूछता है, है ना। तो वो सारी सारी वैरायटी हम यहाँ पे कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, है ना, कुछ पर्टिकुलर टाइप के न्यूमेरिकल्स आते हैं, वो भी यहाँ पे कवर कर लिए जाएंगे। तो सबसे पहले बोल रहा है आइसोटॉप्स, फिर आइसोबार्स, फिर आइसोटोन्स। तो आइसोटॉप्स ढूंढते हैं बच्चों। आइसोटॉप्स के लिए क्या होना चाहिए, जेड सेम होना चाहिए। अब देखो जेड सेम कहाँ कहाँ हो जा रहा है, यहाँ पे और यहाँ पे जेड सेम हो जा रहा है, तो ये आंसर हो सकता है, ये तो नहीं ही हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये हो सकता है। तो मैंने केवल आइसोटॉप्स के बेसिस पे एलिमिनेट कर दिए कुछ ऑप्शंस। अब ये तो मुझे देखना ही नहीं है क्योंकि इसमें जो पहला पेयर था वो आइसोटॉप नहीं था। दूसरा देख लेते हैं isobar, atomic mass number same होना चाहिए, एटॉमिक mass नंबर। अब यार एटॉमिक mass नंबर इन दोनों में तो सेम है नहीं, तो ये तो आउट हो गया। अब ये आउट हो गया, ये वाली लाइन अगर आउट हो गई तो बची बस एक ही लाइन, वो है कौन सी, डी, है ना। इसमें आप देख रहे हो ये थ्री थ्री ये कॉमन है, और इसको भी वेरीफाई करके देख लो, यहाँ पे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन सेम होना चाहिए, आइसोटॉन्स। नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैसे निकलेगा, 197 माइनस 79, यहाँ पे कैसे निकलेगा 198 माइनस 80, है ना। तो this number and this number should be equal. हालांकि एलिमिनेशन मेथड से हमने किया तो पहले दो स्टेप में ये कवर हो गया था और तीसरे की हमें जरूरत भी नहीं पड़ी थी, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये पेयर्स देख सकते हैं, कौन कौन से आइसोटॉप्स हैं, कौन कौन से आइसोटोन्स हैं। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखते हैं। When the number of nucleons in nuclei increases, number of nucleons आप बढ़ा रहे हो, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स बढ़ा रहे हो, the binding energy per nucleon, binding energy per nucleon का बच्चों graph with respect to the number of, with respect to the atomic mass number.
और with respect to the nucleons, number of nucleons अगर आप देखते हो तो कुछ इस टाइप का ग्राफ आपको देखने को मिलता है। तो विद एटॉमिक mass नंबर और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स आप देखते हो कि पहले क्या करता है, ये वैल्यू बढ़ता है, binding energy per nucleon middle range में जाकर के मैक्सिमम हो जाता है और उसके बाद में घटता है। तो this is what you have. Increases continuously, no, decreases continuously, no, remains constant, no, first increases and then decreases. Directly theory based question. Next question देखते हैं बच्चों, complete the equation for following fission process, है ना। तो फिजन प्रोसेस के लिए यहाँ पे इक्वेशन, कुछ आपको यहाँ पे रटने की जरूरत नहीं है क्योंकि कोई फिजन रिएक्शन आप रट करके रखोगे। आपने बस ये देखना है इस क्वेश्चन में कि दोनों साइड में जो एटॉमिक mass नंबर है और जो एटॉमिक नंबर है कम से कम वो बैलेंस हो जाए। That is the first thing that you look for, ठीक है। जैसे कि मैं लेफ्ट हैंड साइड में अगर देखता हूं, जैसे कि इस प्रॉब्लम में मैं देखता हूं तो यार लेफ्ट हैंड साइड में आप देखो 92 इसका एटॉमिक नंबर है, मतलब इतने प्रोटॉन्स होंगे बच्चों, इसमें इसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है न्यूट्रॉन का, है ना, इतने प्रोटॉन्स होंगे। तो राइट हैंड साइड में कम से कम 92 प्रोटॉन्स तो होने चाहिए, है ना। अब देखो इसमें 38 तो यहाँ पे आ गए, 38 इसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे 92 में से तो कितना बच जाएगा, 54 बच जाएगा। तो कम से कम मुझे 54 प्रोटॉन्स तो चाहिए। देखो अब सारे के सारे क्वेश्चंस में ऑप्शंस में अगर आप देखो तो यहाँ तो एडिशनल न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन्स कहाँ पे होंगे, एक्स एलिमेंट के साथ में होंगे, तो जिसमें 54 है वो आंसर हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये वाला तो हो ही नहीं सकता। पहली बात तो ये खत्म हो गई। दूसरी बात फोकस करते हैं नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स पे, एटॉमिक mass नंबर पे। लेफ्ट हैंड साइड में 235 एटॉमिक mass नंबर है, इसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों आ गए, एक एडिशनल न्यूट्रॉन है, तो इतना हमारा क्या हो गया, एटॉमिक mass नंबर हो गया लेफ्ट हैंड साइड में। राइट हैंड साइड में ऑन द अदर हैंड हमारे पास अभी तक केवल क्या मिला है, 90, एसआर के साथ में क्या जुड़ा हुआ है, 90। तो जो बचा हुआ नंबर है वो एक्स से मिलना चाहिए और जो भी वहां पे एडिशनल न्यूट्रॉन्स है उससे मिलना चाहिए। तो दिस बिकम्स 236 माइनस 90, यानी कि 136 प्लस 10 146। बच्चों 146 एटॉमिक mass नंबर अभी हमारा मिसिंग है, ठीक है। 146 न्यूक्लियॉन्स अभी भी मिसिंग है, प्रोटॉन हो या तो न्यूट्रॉन, ठीक है ना। उसमें से, उसमें से आप देखो ऑप्शंस को पकड़ना शुरू करते हैं। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है, द वेरी फर्स्ट ऑप्शन, इसमें एक्स के साथ में 143 न्यूक्लियॉन्स हैं और उसके बाद में 3 न्यूट्रॉन्स भी हैं, तो दोनों मिलाकर के कितना हो गया, 146 हो गया। तो सीधा सीधा करेक्ट आंसर क्या हो गया, ए हो गया। अगर मैं इसमें देखता हूं तो यार 145 प्लस 3 हो जाएगा, ये तो ज्यादा हो जाएगा। अगर मैं इसमें देखता हूं तो केवल 143 रहेगा, तो यहाँ पे कम है। नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स भी मैच करना है और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी मैच करना है, तो correct answer for this question becomes A. Next question देखते हैं।
Fusion reaction takes place at a high temperature. Why? Because atoms are ionized, molecules break up at high temperature, nuclei break up at high temperature. The correct answer is the kinetic energy is high enough to overcome repulsion between the nuclei. ठीक है, एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर्स की रिक्वायरमेंट इसलिए है ताकि न्यूक्लियाई का फ्यूजन हो सके, वो बहुत हाई एनर्जी के साथ में, हाई मोमेंटम के साथ में एक दूसरे के साथ कोलाइड कर सकें। That is the correct answer, directly theory based question. For a nuclear fusion process, suitable nuclei are, they are actually lighter nuclei. बच्चों आपको याद होगा कि lighter nuclei, for example hydrogen के अगर मैं एटम्स लेता हूँ, ड्यूट्रॉन है या इवन ट्राइटियम है या हाइड्रोजन का नॉर्मल हाइड्रोजन एटम है, तो इनमें फ्यूजन प्रोसेस आसानी से होता है बिकॉज इनकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कम होती है। ये हमें पता होना चाहिए। बहुत अगर हैवी न्यूक्लियाई है उसमें फ्यूजन नहीं होगा, मिडिल रेंज वालों में नहीं होगा, लाइटर न्यूक्लियाई में होगा। ठीक है, so the correct answer here is C. Next question देखते हैं। If MO is the mass of any oxygen isotope, isotope की बात हो रही है जिसमें कि एटॉमिक नंबर कितना है 8, एटॉमिक मास नंबर कितना है 17, MP and MN are the masses of proton and neutron respectively. The nuclear binding energy of the isotope is, बच्चों इमेजिन दिस रिएक्शन कि अपने पास में there are 8 protons, 1 P1, there are 9 neutrons, 0 N1, 9 neutrons and 8 protons are there, और ये मिलकर के बना देते हैं ये वाला आइसोटॉप, ये जो न्यूक्लियस है इसको बना देते हैं। तो बच्चों मास डिफेक्ट यहाँ पे कितना इन्वॉल्व होगा, मास डिफेक्ट इन्वॉल्व होगा 8 times of mass of proton plus 9 times of mass of neutron minus mass of this isotope of oxygen O. ये इसका मास डिफेक्ट है। मास डिफेक्ट को आप मल्टीप्लाई कर दोगे किससे, सी स्क्वायर से। तो इस रिएक्शन में इतना मास डिफेक्ट होगा, सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, इसकी बाइंडिंग एनर्जी के बराबर हो जाएगी। ठीक है, देखो mass of neutrons plus mass of protons है ना, जब वो सेपरेटेड है उनका मास ओवरऑल ज्यादा होना चाहिए, न्यूक्लियस बनने के बाद में थोड़ा सा मास कम होना चाहिए, हो जाना चाहिए। इस प्रोसेस में कुछ मास का एनर्जी में कन्वर्जेशन, कन्वर्जन हो जाना चाहिए। ठीक है, that energy which is release in that format in that particular situation, उसको हम क्या बोलते हैं, binding energy of the nucleus. तो ये हमारा बच्चों करेक्ट आंसर बनेगा। M O minus eight, M O minus, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, इतनी हो जाएगी मास ऑफ। तो न्यूमेरिकल वैल्यू अगर आप देखोगे तो न्यूमेरिकल वैल्यू इसका मॉड वैल्यू हमको लेना चाहिए, मॉड वैल्यू हमको यहाँ पे लेना चाहिए, because mass of proton और mass of neutron जो है इसको जब हम ऐड करते हैं तो बच्चों ये वाली वैल्यू ज़्यादा आएगी, mass डिफेक्ट होगा तभी ही जब इसके बनने के प्रोसेस में जो आइसोटॉप बन रहा है उसका mass ओवरऑल थोड़ा सा कम होगा, ठीक है ना। तो that value into C square. तो इसमें आप देखें या तो आप इसको ऑर्डर को उल्टा करेंगे या तो इसकी मैग्नीट्यूड वैल्यू लेंगे। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a fission reaction this is given. In a fission reaction the binding energy per nucleon of X and Y is given, whereas for uranium 236 also binding energy per nucleon is given. The total energy liberated will be. बच्चों ऐसे जब भी क्वेश्चंस आपके पास में आते हैं, है ना, आपने करे होंगे डेफिनेटली, मैं वापस से आपको यहाँ पे दिला, याद दिला दूं कि आप क्या करते हो, आप ये बोलते हो कि यार एनर्जी जो रिलीज्ड होगा, एनर्जी रिलीज जो होगा वो होगा total binding energy, total binding energy, ठीक है। देखो एनर्जी रिलीज तब होता है जब जो ये प्रोडक्ट्स हैं इनकी बाइंडिंग एनर्जी बच्चों ज़्यादा हो, मतलब वो ज़्यादा स्टेबल हो, और जो रिएक्टेंट है उसकी बाइंडिंग एनर्जी कम हो रिलेटिवली, यानी कि वो कंपैरिजन में कम स्टेबल हो, ठीक है। तो it is the total binding energy of the products, products minus total binding energy of the reactants, ठीक है। Total binding energy of the products minus total binding energy of the reactants, ठीक है। ये आपको फॉर्मूला सीधा सीधा लगाना है जब भी ऐसे क्वेश्चंस आपके पास में आते हैं। तो let us do this thing over here. इसने हमको बताया कि यूरेनियम 236 के लिए 7.6 mega electron volt binding energy per nucleon है। एक न्यूक्लियॉन के लिए 7.6 है। टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कितने हैं? 236। तो ये क्या हो गया? बाइंडिंग एनर्जी ऑफ, ये क्या हो गया? बाइंडिंग एनर्जी ऑफ बच्चों रिएक्टेंट्स, रिएक्टेंट्स की बाइंडिंग एनर्जी कितनी है? प्रोडक्ट वाली साइड में अगर मैं देखता हूं तो प्रोडक्ट वाली साइड में 117 न्यूक्लियॉन्स हैं एक्स में, उसकी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है 8.5। उसके बाद 117 किसमें है? वाई में है, और उसमें भी बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कितनी है? 8.5। ये न्यूट्रॉन्स क्या है? फ्री न्यूट्रॉन्स है, है ना। तो यहाँ पे एज सच हम बाइंडिंग एनर्जी फ्री न्यूट्रॉन के लिए नहीं बोलेंगे कि इसकी कुछ वैल्यू अलग से है, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट्स का पूरा का पूरा बाइंडिंग एनर्जी हो गया, ये रिएक्टेंट्स का पूरा का पूरा बाइंडिंग एनर्जी हो गया। ये बच्चों अगर आप अप्रोक्सीमेट करके देखते हो तो 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट्स ये वैल्यू आ जाती है, है ना। ये कैलकुलेशंस आप करोगे तो जो क्लोजेस्ट आंसर आपको मिलता है वो ये मिल जाता है। That's why B is the correct answer. ये क्वेश्चन देखिए फिर से बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन का कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं कि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन अगर हमें ड्यूट्रॉन की पता हो वन एच टू की और हीलियम न्यूक्लियस की पता हो, और अगर हमें यह बताया जाए कि दो ड्यूट्रॉन्स मिल करके, यानी कि one H two plus one H two, ये दोनों मिलकर के क्या बना देते हैं, एक हीलियम न्यूक्लियस बना देते हैं टू एच ई फोर। तो इस प्रोसेस में कितनी एनर्जी रिलीज होगी? मैंने आपसे क्या बताया अभी प्रीवियस स्लाइड में, क्या बताया कि total energy released is equal to binding energy of the products minus binding energy of the reactants. अब देखो मैं पहले binding energy of the products की बात करूंगा, मतलब इसकी बात करूंगा। यहां पे मेरे पास में बच्चों सेवन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसकी वैल्यू है बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन की। Number of nucleons by the way यहां पे कितने हैं, फोर। नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कितने हैं, फोर। तो ये प्रोडक्ट वाली साइड का पूरा का पूरा बाइंडिंग एनर्जी हो गया। रिएक्टेंट वाली साइड में देख लेते हैं, यहां पे मैं वन एच टू की बात करता हूं। नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कितने हैं बच्चों, दो हैं। बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कितनी है, वन पॉइंट वन है। और one H two, one H two के दो मेरे पास में न्यूक्लियाई हैं, इसलिए फर्दर टू से मल्टीप्लाई कर रखा है। तो this is what you get, twenty eight mega electron volt minus ये कितना हो गया, four point four mega electron volt. This becomes equals to twenty three point six mega electron volt, twenty three six point six. तो ए हमारा यहाँ पे क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ये फॉर्मूला ये डायरेक्टली आप यूज करोगे जब भी आएगा। आप देख रहे हो बहुत मुश्किल मुश्किल सवाल नहीं है, direct formula based, direct concept based questions हैं, ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, so with this we have completed part one of this this lecture. ठीक है uh, बच्चों, radioactivity से जो रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो हम पार्ट टू में मोस्टली कवर करेंगे और कुछ और मिसलेनियस क्वेश्चंस भी वहां पे कवर करेंगे। uh, पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए, चैनल के साथ में बच्चों बने रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर अभी तक नहीं कर रखा है तो, और अपनी नीट की प्रिपरेशन को बूस्ट करते रहिए। Thank you.